प्योंसाज हम बात करेंगे HIV AIDS के बारे में और इसे संबंदित बहुत सारे सवाल होते हैं अलग लोगों के अलग लग तरीके के क्या एक positive male अगर किसी male के साथ कोई भी किसी भी तरीके की physical contact करता है तो क्या वो उसको बिमारी देगा तो बिल्कुल obviously अगर कोई भी male अगर किसी male के साथ contact करेगा तो उसको ये बिमारी हो सकती है और वो दूसरा व्यक्ति भी positive हो जाएगा responsible अगर हम किसी को ये कहें तो उसमें वही होगा कि कारण क्या रहे उसके पीछे तो उसमें body fluids इसमें आपका सीमें या जिसको वीर करेते हैं वह एक से दूसरे व्यक्ति में चला जाना और इसके पीछे भी कारण जो होते हैं वो oral sex के मही होते हैं कि कुछ लोग oral sex करते हैं or उसकी वजह से जो body flu寸 होते हैं वो एक से दूसरे व्यक्ती में चले जाते हैं और इससे दूसरा व्यक्ती positive हो जाता है तो यह दो कारन भी हैं जो की एक male से दूसरे male को भी positive कर सकते हैं अगर उन मेल में भी कोई दोनों में से कोई भी positive नहीं है तो किसी को HIV नहीं होगा अगर उनके multiple partner हैं जैसे हमने उससे पहले उस condition में समझे तो obviously ये बिमारी एक से दूसरे में जा सकती है तो कुल मिलाकर यहां पर कहने का ये मतलब है कि हमें सबसे पहले तो safe contacts पर ध्यान देना चाहिए और अजान व्यक्तियों से नहीं मिलना चाहिए और जब भी हम किसी से physical contact बनाए तो जो safe mode हमारे पास, upload है, हमें जो हमारे पास condoms available है हम उनको use करके ही किसी से physical contact बनाए जहां पर अजान व्यक्तियों की बात है तो उनसे ना मिले और क्योंकि उनके बारे में हमें नहीं पता है कि कैसे और किस तरीके के हैं तो उससे हमारी life भी खत्रे में आ सकती है तो मेरी आप से जो है request रहेगी कि इस तरीके के physical contact से बचे और अपनी life को safe भी करे और इससे संबंदित अगर आपके और भी कोई सवाल है तो आप नीचे comment option और मुझे comment कर सकते हैं I will definitely reply you HIV AIDS से संबंदित हम पहले भी video बना चुके हैं लेकिन समय के अनुसार लोगों के बहुत सारे questions change हो जाते हैं condition के हिसाफ से change हो जाते हैं तो till then keep smiling, stay tuned, see you in next video